नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit में। तो दोस्तों बात करेंगे एक रात में बहुत बड़ा अपडेट आने वाला है ग्लोबल मार्केट से रिलेटेड। वो अपडेट क्या है वो देखिएगा, क्रूड ऑयल के बढ़ते प्राइस। और यहाँ पे पुतिन साहब ने एक बहुत बड़ी बात बोली है जो इस वीडियो के अंत तक आपको पता चल जाएगी। लाइक करना मत भूलिएगा, लेकिन जो अपडेट आते हैं वो रात को ही देखिएगा, प्रोवाइड किए जाते हैं TELEGRAM CHANNEL पे। और कल आपको मार्केट का मूड और माहौल भी बताया जाता है कि किस तरीके का मार्केट बिहेव करेगा। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जाके ज्वाइन कर लीजिए अगर आप अपडेटेड रहना चाहते हैं। तो दोस्तों आज आप देखेंगे तो जो 30 ईयर बॉन्ड यील्ड है, 10 ईयर बॉन्ड यील्ड है, 2 ईयर बॉन्ड यील्ड है, तो अगर आप देखेंगे तो अभी भी देखिएगा जो टेक्निकल रिसेशन के हालात हैं वो पूरी तरीके से बने हुए हैं यूएस में। और यूएस में कल बोला गया है फेड की तरफ से, अगर आप लिटरली में उनकी वॉइस देखेंगे तो उन्होंने ये बोला था कि रिस्ट्रिक्टिव देखिएगा पॉलिसी, मॉनेटरी पॉलिसी आपको देखने को मिलेगी for the decline in the inflation. Inflation को कंट्रोल करने के लिए उन्होंने ये बात बोली थी। और अगर आप देखेंगे तो 2 ईयर बॉन्ड यील्ड अभी भी ज़्यादा देखने को मिल रही है 10 ईयर बॉन्ड यील्ड से। और अगर मल्टीपल रेट हाइक होते हैं तो आपको पता है कि वो चीज़ यूएस की इकॉनमी के लिए अच्छी नहीं है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो आपको देखने को मिल रहा है जितनी भी पर्टिकुलर यूरोपियन इकॉनमी है उनमें देखिएगा काफ़ी तेजी देखने को मिल रही है, यानी कि जितनी भी यूरोपियन कंट्री देखने को मिल रही है आपको, तो वहां पे इन्फ्लेशन का डर अभी भी बना हुआ है, इसीलिए बॉन्ड यील्ड सर्ज हो गया है, राइज हो चुका है, लगातार इसमें देखिएगा तेजी देखने को मिल रही है। तो यहां से कोई रिलैक्सेशन नहीं है, बट इंडियन मार्केट देखिएगा काफी कैप अप वे में परफॉर्म कर रहा है। तो होता क्या है कि अब लोग क्या सोचते हैं कि हो सकता है बॉटम बन गया होगा, या फिर सोचते हैं कि अब तेजी में पकड़ लो। तो ये मत करिएगा, क्योंकि मैंने आपको हमेशा बताया है कि रिसेशन और देखिएगा इकोनॉमिक जब देखिएगा सुधार चल रहे होते हैं तो ये चीज़ें ऐसी नहीं होती हैं कि जो एक बार में ख़त्म हो जाएगा, जैसे कि लॉकडाउन हुआ था फिर लॉक हो गए तो आपने एक, एक बार में वन वे तेजी देखने को मिली। मैं आपको फिर से बता रहा हूं, अभी बहुत सारे देखिएगा पेन्स आते रहेंगे, बाउंस बैक आते रहेंगे, फिर पेन्स आएंगे, फिर बाउंस बैक, फिर पेन्स। तो आपको खरीदना कब है? जब गिरे मार्केट, चढ़ते हुए बाजार में नहीं खरीदना है, भागते हुए बाजार में नहीं खरीदना है, इस चीज को याद रखिएगा। इसी चीज का डिसिप्लिन किया जाता है। देखिएगा क्या होता है, एफ आई एस थोड़े दिन से देखिएगा थोड़ा थोड़ा क्या कर रहे हैं, हल्के हुए हैं, तो लोग सोचने लगते हैं हाँ सब सही होने लगा, सब सही होने लगा। अचानक से क्या होता है वो एक बार में, यानी कि कहते नहीं है सौ सुनार की तो एक लोहार की वाला काम करते हैं, यानी कि 10 दिन कुछ छोटा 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 हल्के होंगे और उसके बाद एक दिन में इतने ज़्यादा हैवी हो जाते हैं कि रिटेल इन्वेस्टर ऊपर के लेवल पे ट्रैप हो जाता है। तो ये काम आपको नहीं करना है, क्योंकि आपको सेंटिमेंट ऑन द ग्राउंड देखने हैं, आपको ट्रेड नहीं करना, आराम से लिटरली बैठिए, जब तक मार्केट ना गिर जाए तब तक बैठिए, लेकिन वेट करिए कि खरीदेंगे नीचे के लेवल पे ही और बेचेंगे ऊपर के लेवल पे। ऊपर के लेवल पे खरीद के कोई नीचे के लेवल पे पैनिक में बेचना गलत चीज़ होती है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरी तरीके से जितने भी बॉन्ड यील्ड हैं वो अप हैं। और सेकंड सबसे बड़ा अपडेट आ चुका है कि देखिएगा ज़्यादा देर तक सर्वाइव नहीं कर पाता है क्रूड ऑयल और ब्रेंट ऑयल। ये देखिएगा ज़्यादा देर तक नहीं, ऊपर ज़्यादा देर तक सर्वाइव करेगा, लेकिन नीचे केवल एक बार दिखाने के लिए आता है कि लाइक हम डाउन हो गए हैं। तो दोनों जगह पे छः छः परसेंट प्राइस अप हो चुके हैं, यानी कि जो डबल डिजिट देखने को मिल रही थी आपको, डबल डिजिट, वो डबल डिजिट देखिएगा खत्म होते हुए देखने को मिल रही है। पाँच परसेंट देखिएगा, छः परसेंट आपके क्रूड ऑयल के प्राइसेस बढ़ चुके हैं। और मैं आपको दिखाता हूं क्रूड के साथ ये देखिए सारे सिल्वर, कॉपर चार परसेंट बढ़ चुका है, कॉमोडिटी नेचुरल गैस बारह परसेंट तक बढ़ गई है। ये देखिए बारह परसेंट तक, ये कहीं से भी अच्छा नहीं है। It is a trap, wait and watch. और थोड़ा सा वेट एंड वॉच करेंगे तभी आप देखिएगा ऊपर के लेवल पे नहीं फंसेंगे, ये आपको याद रखना है। सारी कॉमोडिटी एक लाइन से देखिएगा दो दो परसेंट, तीन तीन परसेंट, पाँच पाँच परसेंट गिरी थी, लेकिन एक बार में वो कमी पूरी कर दी है। लाइक नेचुरल गैस भी देखेंगे तो छः छः परसेंट गिरी थी, बारह परसेंट एक बार में कमी पूरी हो गई है। और कल की गिरावट भी पूरी तरीके से टैकल कर ली है क्रूड ऑयल ने। और यहाँ पे बयान क्या आया है Russia का, कि Russia ने कहा है कि जिस तरीके से प्लानिंग की जा रही है, प्लानिंग कर रहे हैं वेस्टर्न कंट्रीज की प्राइस को कोलैप्स कर देंगे, गिरा देंगे। जैसे कि कल बाइडन साहब ने कहा कि हम अपने रिजर्व्स को क्या करेंगे, वो करेंगे, फ्री करेंगे, तो उससे और कोलैप्स आया, उससे और गिरा। लेकिन आप समझ रहे हो Russia यूक्रेन वॉर तो अभी खत्म नहीं हुआ है, वो तो कंटिन्यू चल रहा है। तो आप ये देखेंगे इस पे बहुत ही बड़ा स्टेटमेंट आया है कि यहाँ पे पूरी तरीके से हम रेडी हैं और हम अपनी इकॉनमी को बचाने के लिए देखिएगा पूरी तरीके से वर्क कर रहे हैं। और ये Russia के डेप्यूटी फॉरेन मिनिस्टर ने कहा है plan by the western country to cap its oil price will collapse. तो यहाँ पे पूरी तरीके से देखिएगा बताया है कि एनर्जी एनालिसिस क्या कह रहे हैं, have warned Russia could retaliate by taking more barrel off the market abruptly to drive price higher. तो आप समझ सकते हैं कि पूरी तरीके से अगर आप देखेंगे कि Russia केवल एक एक्शन लेगा और उसके बाद प्राइस रुकने का नाम नहीं लेंगे। तो Russia ने कुछ ऐसे ही देखिएगा बताया है that Russia suggested Thursday that plan by the western nation to cap its oil price and limit its ability to wage war against Ukraine. चूंकि आपको पता है Russia की टोटल इकॉनमी किस पे डिपेंड करती है, ऑयल पे। अगर देखिएगा ऑयल के प्राइस ज्यादा दिन तक नीचे रहते हैं तो उनकी इकॉनमी पे बहुत बुरा असर पड़ेगा, इन्फ्लेशन बहुत ज्यादा पीक पे चला जाएगा, जिससे उन्हें युद्ध लड़ने में बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लम होगी। तो उसी पे देखिएगा कहते हुए उन्होंने कहा है कि Russia deputy foreign minister told the Interfax news agency that price cap on the Russian oil products will collapse and the country would continue to raise revenue for its budget, Reuters reported. तो यानी कि पूरी तरीके से वो भी रेडी हैं, उनको भी पता है कि ये प्राइस के लिए जितने भी देखिएगा कदम उठाए जाएंगे उनका एक ही कदम काफ़ी होगा प्राइस को अप करने के लिए, यानी कि Russia का केवल एक वॉर और सारी वेस्टर्न कंट्री के कई सारे वॉर एक बराबर होंगे। तो यहाँ पे आप ये समझ लीजिए कि अभी सिचुएशन अंडर कंट्रोल नहीं है। जब तक कंट्रोल में चीज़ें नहीं होती तब तक आप कॉन्फिडेंट नहीं हो सकते मार्केट में। लाइक देखिएगा, एक तो रिसेशन का फियर है कि मल्टीपल रेट हाइक होंगे ही, इन्फ्लेशन का डेटा आपको देखने को मिलेगा, उसके बाद सिनेरियो चेंज हो जाएगा, मोर रिस्ट्रिक्टिव पॉलिसी आएंगी अमेरिका की तरफ से, और दो परसेंट तक इन्फ्लेशन लाना है जो एट परसेंट पे है, तो आप समझ सकते हो कि कितनी टाइटनिंग करनी पड़ेगी। So these are the on the ground situation. मैं आपको ये नहीं कह रहा हूं कि मैं आप, आप इससे डर जाओ, मैं आपको बता रहा हूं रियलिटी, रियलिटी पे वर्क करना है। और उसके बाद क्या हुआ, जरा सी खुशी आती है तो ये देखिएगा सोलह तीन सौ टच कर रहा है आपका निफ्टी फ्यूचर। और अगर आप देखेंगे तो यूएस मार्केट में भी काफी ज्यादा तेजी देखने को मिल रही है। बट ये चीज़ है ना कि जब मार्केट भागने लगता है तो लगता है सब कुछ सही है, बट जब मार्केट एक बार फॉल होता है तो आदमी सोचता है कि अरे ये क्या हो गया। तो इसीलिए फोकस करिएगा, कल के लेवल रहेंगे, देखिएगा फोकस करिएगा कल के लेवल पे भी। कल फ्राइडे है, फ्राइडे में देखते हैं कि लास्ट में कितने लोग पोजीशन लेके जाते हैं, यानी कि इस तेजी की पोजीशन को लास्ट में कौन सर्वाइव कर रहा है, क्योंकि सैटरडे संडे अगर डर होगा तो प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिलेगी। तो ये चीज़ कल बहुत ही इंटरेस्टिंग होगी कि लास्ट में प्रॉफिट बुकिंग आती है कि नहीं आती है, मतलब फ्राइडे है तो थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग आती है कि नहीं आती है। तो पूरी तरीके से देखिएगा सोलह तीन सौ साठ रहेगा ऊपर का, देखिएगा रेजिस्टेंस, नीचे का तरीके का देखिएगा नीचे का जो सपोर्ट बनेगा सोलह सेवन फाइव, और ये भी टूटता है तो पंद्रह नौ सौ साठ, ये दोनों लेवल होंगे जिस पे आपको फोकस करना है। निफ्टी बैंक में सीधा देखिएगा पैंतीस तीन सौ पचास ऊपर की तरफ, और नीचे की तरफ अगर आप बात करेंगे तो अब चल रहा है चौंतीस चार सौ चालीस, ये आपका सपोर्ट रहेगा। तो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.